जै जिनीद्र द्रशिकों, स्वागत है आप सभी का इस विशेश प्रसारण श्रिंखला में, जिसमें आप देख रहे हैं धर्मनगरी पन्ना में, संत शिरोमनी आचारे श्री विध्या सागर जी महा मनिराज से दीक्षित शिष्य अरहम द्यान योग प्रनेता मुनी श्री 108 प्रणम में सागर महराज जी ससंग के पावन सानेदे में प्रथम बार भव्याति भव्या रूप से संपन्न हुआ, श्री महा महा नंदीश्वर द्वीप महा मंडल विधान, विगत चार मार्च से नौ मार्च तक ये विधान विशेश भक्ति के साथ संपन्न हुआ, जिसमें शामिल होकर सैकणों भक्तों ने अभूत पूर्व प्रभु भक्ति की और अपना जीवन धन्य कर लिया, महुत्सव के पाँच दिन सानंद संपन होने के बाद अंतिम दिन यानी नौ मार्च को सभी पुर्णेशाली भक्त पंडाल में एकत्रित हुए और श्रावकों ने मंगल क्रियाओं की शुरुवात करते हुए सर्वप्रथम जिनेंद्र प्रभु का अभशेक किया, अभशेक उप्रांत विश्व शान्त की कामना से शान्त धारा भी की गई परमपुजा उनिवर्ष्टी प्रणमे सागर जी महामुनी राज सर्वसंगर से स्वास्त लावरतम अरीकश्री विग्यान मती माता जी अरीकश्री समय सागर जी मुनेर सर्वसंगर से स्वास्त लावरतम समस्त भारत वर्शे दिगंबर सादु चिनार बिंदे स्वास्त ल पंचरतन परिवारस से जिनेंदर सवीता विराग ससंग परिवारस से संजय मम्ता अनुज सीमा आदी पन्ना परिवारस से सुर्भी मयंग भोपल विमल संकुलता परिवारस से संतोस संध्या सुपनिल मौनिका अरहम छोटु परिवारस से वीरचंद सुनील संदीप जैनमती म नीसा, आरादना समीक्षा, साक्षी, सानिया, सक्षम, माहि, सिंगई परिवारस, रजनीस, पुसपा, comprada, रोहित, सारीका, ओं, आन्या, स्रियांची, रिती सा, मिली परिवारस, अरुण बरुण, तरुण, जी, मंझुजी, निदी, और विलरानी परिवारस, स्री मती सुमती रानी केलास चंद सारीगा डॉक्टर प्रक्षाल प्रखर धैर परिवारस से राजेंदर रीतेंदर जिनेंदर सतेंदर द्वारी परिवारस से सील चंदर सोरभ सेलेंदर पंकत सम्यक सुब्रत समर्त सार्तक रूप परिवारस से बिनूद अंजू अभिशेक आदिश, प्यूस, अरपन, संकित, साहिल, डूडिया परिवारस, प्रकाश चंडर, विकास, शृद्दा, सुविधी, द्रोब, सनत, विसालसा परिवारस, बृत्रेश चंडर, राजुलमती, वीरेश, रस्मी, अभीताप, आकांचा, विकास, रिचा, रिम्जिम्बीनू, अ सी देशना इच्छादिस आनायरा परिवारस आभा केलास चंद्र संचल प्रिया आकरस आस्थिख परिवारस रोह तरी सब नीता सुर्भी आनिया हरसित परिवारस से अभे कुमार जैसरी विने रचना विकास पुस्पा पलक ओम परिवारस से महीश चंद्र निसा अनुभा गरिमा स्वाम्य परिवारस से सिखर चंद्र रमीश चंद्र जी रजनेश राजेश रीतेश अनामिका सीतल मिली रियांकरेशी युवांसी वर्निता अधिता विदिता विदित नेमी चंद्र जी स्टूडेंट टेवल सागर स्वा शांतिधारा उप्रांत सभी भक्त परिवारों ने यथा स्थान विराजित होकर पूजन का अनंद लिया और लोक कल्यान हितु जिनेंद्र भगवान को अर्गे समर्पित किये मुझा रुपाथ सर्वसादू पंच प्रविष्टि भयो बगवाद शाष्ट इसानमी बूसमेग घर्संग्याच रिक्तर पूर्ण मारके मिर्पामी तीशनी जित्वाल भूनि सुधान लिभानिया शुंष्टि अमाग भामी वे वासिताये तुदार्ध ने गुफूर्ष् पुत के विलोगा इस प्रुनमना परिया सूती बोदा प्रुद्य प्यां मति क्यान बालब प्रभोदा जस्ती अश्टा उसे दानों भी ममे के विजयं समें दे जन्जों दे पादानों सारी नतुर वे दमपूती बालब रहुआ दिना क्या फर्ज नगे रुँवदिना क्या फर्ज नगे वकतों की करियाने का अप्रुवदिना का फर्ज नगे वकतों धे गर आने ना चैप द्विन भिरा जगत की लग जो रासी हनी में अस्टी करम गेन अस्टी करन कों अच्छ दितु मेनिक नाया में पूजान उपरांत सभी उपस्तित श्रावक श्राविकाओं ने परम पूज्य मनीश्री प्रणम में सागर जी महराज के द्वारा रचित अरहम ध्यान योग किया अभी लोग पूजे गुरु माराज के दी हुई ये अद्वुत प्रक्रिया जिसका नाम है अरहम ध्यान योग इसका अभ्यास भी करेंगे सीखेंगे और अपने भीतर थोड़ा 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 आनने का प्रयास करेंगे पंडाल में और हम ध्यान योग चली ही रहा था कि कुछ श्रावक पूजे मुनिसंग को विने पूर्वा कामंत्रित करते हुए पंडाल में लेकर आये पंडाल में पूजे मुनिसंग का मंगल प्रवेश हुआ तो सभी भक्तों ने यथा स्थान खड़े होकर मुनिश्री का मंगल आशीरवाद प्राप्त किया सबी भक्तों को अपना मंगल आशीश प्रदान करते हुए पुज्य मनिश्टी मन्चा सीथ हुए और अब उन्होंने खुद अपने मुखारबिंद से और हम द्यान योग की क्रिया को आगे बढ़ाया इन पांच मुत्राओं के पांच मुख केंद्र जो शरीर पर है हम उनको पहले जान लें फिरमिन पांच मुत्राओं का अब भ्यास करते है सबसे पहला इस्थान होता है हमारे शरीर में जो शरीर का मुख्य सेंटर पॉइंट होता है नाभी इस्थान इसको हम शक्ति केंद्र कहते हैं क्या बोलते हैं शक्ति केंद्र नावी इस्थान शक्ति के अंदर जो पूरे शरीर की अंदर फैली हुई हज्जारों नाडियों का संचालन करता है और अगर इस शक्ति के अंदर को हम विवस्थित बनाए रखते हैं तो पूरा शरीर स्वस्थ रहता है विवस्थित रहता है नाडियों का संचालन यथा रीती होना चाहिए वो चलता है दूसरा इस्थान हमारा हिर्दय इस्थान होता है इसको हम आनंद केंद्र कहते हैं क्या बोलते हैं? याद रहेगा? दूसरा इस्थान आनंद केंद्र का इस्थान है जो हमारा हिर्दय का इस्थान तीसरा इस्थान हमारा कंठ का मद्द भाग होता है इसको हम विशुद्धी के अंदर कहते हैं क्या बोलते हैं? और चौथा इस्थान हमारा दौनों भर्गुटियों के बीच में जहां बिंदू या तिलक लगाते हैं यह होता है इसको हम ज्यान केंद्र कहते हैं क्या बूलते हैं और पांचमा अस्थान हमारा सिध्धी सिध्धान होता है जो शिर का टॉप पॉइंट होता है इसी सिध्धी केंद्र कहते हैं और Second midra तीसरी midra चौती मुद्रा है पांच्वी मुद्रा जिस से कहीं हैट में जो ब्लॉकेज होते हैं वो सब ठीक होंगे अगर आप चाहते हैं कि हम जिंदगी को सुकून से जी हैं तो हमेशा दो बातों पर ध्यान रहना जिंदगी में चाहें कोई हमारे सामने हो या ना हो हमें किसी रिस्तों से कोई मतलब नहीं हमारी जिंदगी हमारा स्वास्त हमारा चैन पहले होना चाहिए और उसकी दो पैचान आपको बता रहा हो चैन से खाना और चैन से सोना यह जो चीज़ें जिंदगी में अगर चलती रहेंगी तो जिंदगी अच्छी चलेगी और इन दो चीजों में जहां disturbance हुए वाँ सोचना कि हमारी जिंदगी अब किसी दूसरे के कारण से disturb होने लगी। कौन सी दो चीजें? चैन से खाओ और चैन से सोग। अरहम ध्यान योग के बाद धर्म सभा को प्रारंभ करने के लिए दीप प्रज्वलन की मंगल क्रिया संपन न हुई। इस मंगल अवसर पर पाद प्रक्षालन और शास्त्र भेंट करने वाले दानवीर भक्तों का चैन किया गया और ऐसे दानवीर भक्तों को पूज्य मुनिश्व्री ने अपना मंगल आशीरवाद भी प्रदान किया। इन मांगलिक क्षणों में पूज्य गुरुदेव ने यहां बनने वाले संत भवन को एक सुन्दर नाम दिया अरहम विद्या वसतिका। बसतिकाएं बनाई जाती थी। सिद्धान्तों में शिला लिखों में बसतिका शब्द का उल्लिक निलता है। तो आप इसको एक बसतिका का ही नाम नहीं और इस बसतिका को आचार गुरुदेव के नाम से भी जोड़ हैं। और इसी वसतिका को आप उन शित्वगवंतों के जो बीजाक्षर है पूरे द्वादशंग का जो बीजाक्षर है जैसे अरहम कहते हैं उस नाम से भी जोड सकते हैं और इस तरह से आप एक पूरा नाम बना सकते हैं अरहम विद्या वसतिका यह आपके लिए बहुत उत्तम होगा और इस तरह की परिकल्पना आपके लिए चरिस्थाई होगी भुली आच्छरी गुरुदेव शिविद्या सागर्जी महाराज की नाम करण होने के बाद उपस्तित भक्तों को पूझ्य मुनिश्री प्रणमे सागर्जी महाराज की संगीत मैं पूझन करने का पुन्य अवसर भी प्राप्थ हुआ इस अवजर पर लाब उठाते हुए सभी पन्नावासियों ने पुझ्य श्री का पूझन बड़े आनंद और उत्सह के साथ किया गुरु पूझन के बाद अरहम विद्या वसतिका का शिला न्यास कार्य कुशलता पूर्वक संपन किया गया सभी पुझ्याजग दानवीर परिवारों ने विद्य पूर्वक शिला इत्यादी रखकर इस मंगल कारे को पूर्ण किया अरहम विद्या वसतिका का शिला न्यास कार्य संपन्न होने के बाद गाजों बाजों के साथ भव्य रत यात्रा निकाली गई जिसके अंतरगत श्री जी को रत में विराज मान कर भव्य रूप से नगर भ्रमन कराया गया कर दो शोभायात्रा में भीड़ देखते ही बन रही थी चहुँ ओर गाजे बाजी का शोर और मंगल जैकारे लग रहे थे युवावर्ग मार्ग में भक्तिकरता जूमता गाता हुआ आगे बढ़ रहा था हुज मुनिश्री भी भक्तों को अपना मंगल आशीरवाद देते हुए आगे बढ़ रहे थे और जहां जहां से मुनिश्री निकल रहे थे भक्त परिवार गुरुदेव की आरती उतार वो पाद प्रक्षालन कर पुन्यार्जन कर रहे थे कर दो कर दो आपर क्णरी टाइ्खाद करे एंद्यरू करामा अ कर कर दे कर दे जिजिरू जइ कि वाट। कि और कि बहुत क करने साथ कर दिए दुदू कि अपर हमान कि प्राइट कि पयंदे थिए थिए दुदू कि अपर जो, अपर हमान विविद मार्गों में ब्रह्मन कर यात्रा पुनह पंडाल लोटी और प्रतिमा जी को हर्शोल्लास के साथ वेदी पर विराजमान किया गया कुछ इक्षणों बाद श्रावकों ने अभिशेक और शांतिधारा करने का सौभाग्य भी प्राप्त किया इस मंगल अवसर पर पुज्य मुनश्री ने भक्तों को महुत्सव की सानन्द संपनता पर आशीर वचन भी कहे जहां भगवान का इस्मरण हो जाता है अनेक अनेक पाप कर्मों से मुक्ति मिल जाती है और जो लोग किसी भी तरह से जनेंद्र भगवान के प्रती सरद्दा नहीं लाते हैं आप देखना वो कहीं ना कहीं अपने अंदर भी दुखी रहते हैं उनके परिवार में भी विसंगतियां रहती हैं उनके परिवार में भी अनेक तरह के दुख रहते हैं क्योंकि वह जो मित्या विचार है मित्या भाव है मित्या सरद्दान है वह हमारे घरों में दुख पै प्रवश्टियां आ नहीं पाते हैं इसलिए अगर आपके अंदर यह विश्वास आ जाए कि हमें अगर पहले किसी भी तरह की कोई हमारे अंदर मिथ्या भावना थी मिथ्या माननेता थी तो हम उससे बच करके सिर्फ यही भावना रखें कि हमारे मन के अंदर जिनेंद्र पचन के बाद सभी लोगों ने आपस में एक दूसरे को रंग लगा कर रंगोत्सव का भी आनन्द लिया और महुत्सव की सानन्द संपनता पर खुशियां मनाई नहीं तो दर्शकों कुछ इस तरह धर्मनगरी पन्ना में प्रथम बार भव्याति भव्य रूप से संपन हुआ चपपन सा सोलह अकृत्रिम जिन भगवान की महा अराधना का स्वन्निम आयोजन श्री महमह नंगदीश्वर द्वीप महमंडल विधान हम भावना भाते हैं धर्मनगरी पन्ना में इसी तरह के धार्मिक अनुष्ठानों के आयोजन होते रहें जिसके माध्यम से श्रावक्ष्ट्राविकाएं धर्म से जोड़े रहें इस मंगल भावना के साथ अब दीजी हमें अनुमती जय जिनीद झालोнако के इस कव लावना धर्मन से जय कि अगरा में भावनान पर्मन भेलरी शालों के साथ एलिए में उल्लाविकाएं अनुमती खिसे ज अत्यान भावना जावनान रहें जया करेंlaughing उड़ ख